आए देखते हैं इन्वेस्टर को किसमें ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद 1-1-1-2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोईस्ट प्राइस थी तभी 23rd मार्च को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और अभी शेर प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी अउधी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो जब मार्केट में बड़ा फोल आता है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले तीन जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले चार हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे, अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है, तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है. 1-1-2014 को 1 लाग रुपें इस शेर में इनवेस्ट किये, 6 साल बाद इस शेर में इनवेस्ट किये हुए 1 लाग रुपें हो गए, मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1 2014 के दिन 1 लाग रुपे Nifty 50 shares में invest किये 6 साल बाद 1-1 2020 के दिन वह 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में उस investment की value हो गई और अभी की value है First point में Nifty हार गया Second point में Nifty हार गया Third point में Nifty हार गया 3 points में ये share ने Nifty को हरा दिया है 1 minute के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले 7 सालों में चले है वैसे ही अगर अगले 7 सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी 2020 में किसका performance better रहा ये share का या Nifty का ये है पिछले 1 महिने का return ये है 2 महिने का return ये है 3 महिने का return ये है 6 महिने का return और ये है पिछले 9 महिने का return तेंक्यू पिछले 9 Smithsonian झाल झाल